पवई शास के माधिमिक शाला नार्यानपुरा में परियावरण प्रेमी शिक्षक सतानन्द पाठक ने पौधरूपन कर दिया विवताया कि मानव जीवन प्राकृतिक संसाधनों पर अधारे थे हसार वर्षों से हम प्राकृति पर आश्रित है पर पिछले कुछ तशकों से हमने आवशक्ता स्यधिक प्राकृतिक संपदा का दोहन शिरू कर दिया जिसके परिणाम ये है कि प्रत्वी के बातावरण में अनेक परिवर्टन हुए जैसे तापमाने बढ़ोतरी ओजून परत में छेध होना इसके साथ ही बाढ़ और सूखे जैसी समस्याव का बढ़ना है प्राकृति के बिना मानव जीवन संभव नहीं है ऐसे में हमेज प्राकृति का संरक्षन करना चाहिए प्राकृति के इसी महात्वकों देखते हुए हर साल 5 जून को विश्व परियवर्ण दिवस मनाया चाहता है इसके मात्यम से प्राकृति के प्रति लोगों को जागरुक करने का परयास किया जाता है विश्व परियवन दिवस कतिहा संयोकतराष्टी संग ने सन 1972 में स्टॉक होम में एक अंतराष्टी स्थर पर पहरा परियवन सम्मिलन आयोचित किया था जिसमें 119 देश शामिल हुए थे इसके बाद से 5 जून को विश्व परियवन दिवस मनाया जाने लगा 1972 में ही इस दिन को मनाने की नीव रखी गई थी प्लास्टिक का प्रियोग ना करे आज के समय में प्लास्टिक सबसे अधिक परियवन को प्रभावित कर रहा है प्लास्टिक के बचा से कितने ही जीव आज बिलप्त होने की कगार में है समुंद्री जीवों को भी प्लास्टिक ने बहुत अधिक नुकसान पहुचाया है कचुए मचली सीवर्ड और अन्यजीव जंतु को इसका सामना करना पड़ रहा है बारिश के पानी का संगर है आज के समय में मनुश्यों के लिए सबसे बड़ी समस्या पानी है लगातार पानी की कमी हो रही है कई देशों में तो प रखने में मदद करते है साथ ही ऑक्सीजन का सोर्स भी है जिसके बिना मनुश्य जिन्दा नहीं रह सकता पीबी सी के लिए पवई से अजय विश्व करमा के रेपोर्ट अपने आसपास की हर छोटी बड़ी खबर तेखने के लिए हमारे चैनल पुलिस बीरोक्रेट्स निउस को बेल आइकान दबा कर सब्सक्राइब करें जिससे आपको हर खबर समय से मिलती रहे अधिक जानकारी लिए हमसे संपर्क करें हमारे कॉंटेक नंबर है 9039011886 एवं 9770229999